हेलो फ्रेंट्स आप सभी का फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं मल्टिपल गूगल क्रोम कैसे कीरेट कर सकते हैं सिर्फ वन किलिक में अगर आप भी करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखना किस तरीके से मल्टिपल गूगल क्रोम कीरेट करते हैं और मल्टिपल गूगल क्रोम कीरेट करके यूटूब चैनल का जो क्राइटेरिया होता है 1000 सब्सक्राइबर का और 4000 घंटे का वो भी आप इस मल्टिपल क्रोम के जरिये कम्पलीट कर सकते हैं तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरीके से multiple google chrome create करते हैं और YouTube चैनल का जो criteria होते हैं 1000 subscriber का और 4000 गंटे का वो पूरा करते हैं तो वीडियो पे बने रहना और end तक देखना ताकि आपको भी पता चले So friends finally आगे अपने PC के screen पे और यहाँ पे आपको बताएंगे किस तरीके से multiple google chrome create करते हैं और YouTube चैनल को monetize करते हैं 4000 घंटे complete करके ठीक है तो सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है हमारे वीडियो के description में आपको एक link मिलेगा उस link पे आप click करोगे तो आप direct हमारे website पे आ जाओगे absmarttech.blogspot.com पे यहाँ पे आप उपर में देख सेक्ट हमारे website का link है यही लिंक आपको हमारे वीडियो के description में मिलेगा तो सब अब यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है service पे आपको click करोगे service पे जैसे ही click करेगे तो watch time का यहाँ पे option दीखेगा तो आपको direct इस पे click कर देना है ठीक है जैसे आप इस पे click करोगे तो आपको chrome file generator software का option यहाँ पे दीखेगा तो आपको scroll down करके आपको direct नीचे आ जाना है जैसे नीचे आऊ गए तो यहाँ पे आपको बहुत सारे option यहाँ पे बताएं है किस तरीके से आपको install करना है क्या करना है तो आप यह पढ़ सकते हो otherwise video end तक देखो आपको पुरा तरीके से मैं guide करके बताऊंगा किस तरीके से profile generate करते हैं तो यहाँ पे आपको क्या करना है और इसको extract करना है तो सबसे पहले हम क्या करते हैं आपको desktop पे ले चलते हैं इसको और इसको minimize करते हैं minimize करने के बाद आपको यहाँ पे chrome profile generator को extract करना है यहाँ पे extract file click करना है और यहाँ पर OK देना है ठीक है यहाँ पर extract करोगे तो Chrome for file generator आ जाएगा अब यहाँ पर क्या करना है double click करके open करना है और यहाँ पर देख सेकते हो इसको double click करके open कर लेना है यहाँ पर यहाँ पर एक लिखाओगा multiple Chrome बनाना चाहते हो 50,100 वो बना सकते हो तो आपको क्या करना है सिर्फ इसको ऐसे ही रहने देना है आपको यहाँ पर click करके आपको यहाँ पर पचास,100 जितना बनाना चाहते हो उतना बना सकते हो तो सबसे पहले हम 50 Chrome क्रेट करने वाले हैं तो इस पर हम 50 लिख देंगे 50 लिखने के बाद यहाँ पर जो नीचे आप एरो दिख रहा हो इस पर आपको क्लिक कर देना है यह से क्लिक करोगे तो complete के option आ जाएगा ठीक है अब यहाँ पर क्लिक किये थे उतने यहाँ पर आ चुके है तो इस तरीके से आप प्रोफाइल जनरेट कर सकते हो multiple ठीक है अब मैं आपको इसमें बताऊंगा किस तरीके से जो है यूटूब क्लिक करोगे तो यहां पर थोड़ा सा यहां पर मैं एक दो वीडियो चला के आपको और यूटूब का मैं दिखा दूंगा सिर्फ गाइड के लिए और आप खुद से यूज कर सकते हो अदर्वाइस यह वीडियो काफी लंबा हो जाएगा तो अब यहां पर क्या करना है मै क्लिक करके ओपन करना है ओपन करने के बाद आपको यहां पर यूटूब डियरेक्ट सर्च करना है तो फाइनली हम यहां पर यूटूब सर्च करेंगे और यूटूब सर्च करके आपको चले जाना है यूटूब पर यूटूब पर जाने के बाद आपको क्या करना है यहा पर अभी उसको सर्च कर लेता हूँ जाने म्यूजिक वर्ल्ड ठीक है तो यहां पर सर्च करता हूँ तो फाइंली अभी देखो गए तो यहां पर जाने म्यूजिक वर्ल्ड के नाम से आ गया है जितने video हैं उतने अब उस पर क्या करना है किलिक करके play all पर play list पर जाना है और किलिक कर देना है और यहां पर उपर में जो आपको यह link दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और इसको copy कर लेना है ठीक है select करके Ctrl A से select करना है और Ctrl C से आप copy कर सकते हो otherwise direct mouse कर सकते हो अब यहां पे क्या करना है आपको यहां पर जोटना करसकते हो और उसके यहाँ पर यह दिखनाओ का ओपचन अरो का इस पर किलिक करना है यहां पर साउंड साउंड को जो है मुट करके उसके बास यहां पर सेटिंग स्पैन एक बाद यहां पर क्वालिटी जो है इसका 144 पी कर देना है और यहां पर नॉर्मल जो स्पीड प्लेबेक उसको बिल्कुल जीरो कर देना है ताकि अगर आपका मतलब एक घंटा वीडियो चलेगा तो आपको मिलेगा तो बहुत इस तरीके से आप वाश्ट्यम से कम्पलीट कर सकते हो तो अब क्या करना है दूसरा भी आपको ऐसा अपनाना है जो मैंने अभि अब यहां पर एक और में create करके बद्सबसे पहले आपको sound को mute कर देना है यहां पर एरो पे क्लिक करना है और इस पर भी क्लिक कर देना है और यहां पर Settings पर आना है quality 144 और जो playback speed है इसको आपको five पे Select कर देना है तो इस तरीके से आप सभी Chrome में आप लगा के और मतलब छोड़ दो 10 घंटे के लिए तो 50 अगर क्रोम में आपके चलते हैं यूटूब के तो आपको मतलब 10 घंटे में 500 घंटे आपको complete होंगे ठीक है तो इस तरीके से आप मतलब 5-6 दिनों के अंदर आपने यूटूब का जो criteria 4000 घंटे का उस तरीके से complete कर सक सकते हो और इस तरीके से आप यूटूब चैनल को बहुत सारे यूटूब चैनल को भी शेल कर सकतो यह मैथट ठीक है तो मुझे उमीद है आपको यह वीडियो अच्छा लग वर वीडियो अच्छा लेकर तो लाइक कर देना और हमारे आप चैनल पर पहली बार आए हो तो को सब्सक्राइब कर देना साथ ही सथ बैल आइकन को प्रेस करके औल पर सेट कर देना ताकि लाइफ में जब भी वीडियो में अप्लोड कर उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए तो चलिए मिलते हैं अगले नेक्स वीडियो में तब तक लिए इतना ही जैहिंद बने मार्ण